कर्पूर गौरम करुणावतारम संसार सारम भुजगेंद्रहारम सदा वसंतम हृदयारविंदे भवम भवानी सहितम नमामि। नमस्कार, मैं हूं ज्योतिषाचार्य डॉक्टर अरविंद त्रिपाठी। आप देख रहे हैं भाग्य गुरु कार्यक्रम। भाग्य गुरु कार्यक्रम में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम आपसे बात करेंगे कि पंचांग की स्थिति क्या है, सूर्योदय कब होगा, सूर्यास्त कब होगा, चंद्रोदय कब होगा, चंद्रास्त कब होगा, राहु काल कब है, दिशाशूल कब है, चंद्रमा किस राशि पर रहेगा, कौन सा करण है, कौन सा तिथि है, कौन सा योग है, राहु काल कब है, दिशाशूल कब है, सारी बात हम आपको बताएंगे। आज का महामंत्र क्या है, महामंत्र का जप कैसे करेंगे और जप करने से आपको क्या लाभ मिलेगा। इसके बाद बारह राशियों के भी बारे में आपको विस्तार से बताएंगे कि आज बारह राशियों की क्या स्थिति है, कौन विदेश जाएगा, किसको विदेश से धन लाभ मिलेगा, कौन भारतीय प्रशासनिक सेवा में जाएगा, कौन खेल के क्षेत्र में जाएगा, कौन कहानी लिखेगा, कौन फिल्म बनाएगा, किसको प्रॉपर्टी से लाभ मिलेगा, किसको शेयर ट्रेडिंग से धन लाभ मिलेगा, सारी बात आपको बताएंगे। आपको सावधानी क्या बरतनी है, उपाय क्या करना है, किस अंक के प्रयोग करने से आपका भाग्योदय होगा, किस रंग का प्रयोग करने से आपको अपार सफलता मिलेगी, ये सारी बात बताऊंगा। गुरु के नुस्खे भी बताऊंगा, आज जिनका जन्मदिन है उनके भी बारे में बताऊंगा और दर्शकों के प्रश्नों का उत्तर भी दूंगा। आप देखते रहिए भाग्य गुरु कार्यक्रम। अब आइए बात करते हैं आज के महामंत्र के। आज का महामंत्र है ओम हरौम जुम साह। ये जो महामंत्र है इसको लघु मृत्युंजय के नाम से जानते हैं। अगर कोई व्यक्ति जीवन में परेशान है, उसका स्वास्थ्य खराब है, चारों तरफ से रोग और शत्रु से घिरा हुआ है, ऐसे परिस्थिति में वह देवाधिदेव महादेव के इस मंत्र का अगर जप करता है तो निश्चित रूप से उसको बड़ी सफलता मिलेगी और रोग और शत्रु परास्त होंगे। और अगर व्यक्ति जीवन और मृत्यु से संघर्ष कर रहा है, ऐसे परिस्थिति में इस मंत्र का जप करे तो उसको बड़ी सफलता मिलेगी और जीवन उसका ठीक हो जाएगा। यदि मार्केश की दशा चल रही है, महादशा चल रही है, अंतर्दशा चल रहा है, प्रत्यंतर दशा चल रहा है, ऐसे परिस्थिति में इस लघु महामृत्युंजय का जप करना आपके लिए अच्छा रहेगा। इसको करना कैसे? सफेद रंग का वस्त्र धारण करें और रुद्राक्ष के माला से एक माला तीन माला नियमित करिए। आप देखेंगे कि यह आपके लिए काफ़ी फायदेमंद साबित होगा।